हम सब के मार्ग दर्शक देश के यससी प्रधान मंत्री आधनिय सी नरेंद्र मोधी जी प्रधेश की मान्य राज्यपाल सीमती आनंदी वेन पटिल जी मान्य रक्सा मंत्री सी राजनाज सिंग जी सभी केंद्रिय मंत्रीगण देन्मार्क ता युएई के मान्य मंत्रीगण प्रधेश सरकार में मेरे बडिश्ट सयोगी उप मुख्य मंत्री द्वय सी केशो प्रशाथ मोर्य जी सी बडिश्ट बाठग जी मंत्री मंदल के मेरे सभी सयोगी गण सभी यहाँ पर उपस्तित मान्य एम्बेश्डर्स उचायुक्त गण देश और दुनिया के उद्योग जगत के सभी कॉर्परेट लीडर्स पॉल्सी मेकर्स बिश्निस डेलिगेशन्स और उपस्तित सभी उपस्तित निवेशक बंधों मैं आप सबका असीम संभावनावले इस प्रदेश ने उत्तर प्रदेश की पचीश करूर जनता की और से आधनिय प्रधान मंत्री जी का उत्तर प्रदेश ग्लोबल इन्वेश्टर समिट के आज के सायोजन में हिर्दे से स्वागत करता हो अबिनंदन करता हो हम सब जानते हैं उत्तर प्रदेश ने विगत छे वर्ष के अंदर जो कुछ भी उपलब्दी हासिल करने की दिसा में प्रयास प्रारम किया है वादने प्रधान मंत्री जी के रिफार्म पर्फार्म और ट्रांस्फार्म के मूल मंत्र को अंगिकार करते वे उनके नित्रत और मार के दर्सन में ही उसे हासिल किया है आज जब देश अपने आजादी के अम्रित काल के प्रथम वर्स में प्रवेश किया है इन स्थितियों में उत्तर प्रदेश को अपना दूसरा इन्वेश्टर समीट और ग्लोबल इन्वेश्टर समीट के माध्यम से बैसिक निवेशक समधाय को पॉल्सी मेकर्स कॉर्परेट लीडर्शिप बिजनेस टेलिकेशन्स शिक्साविदों पॉल्टिकल और गॉर्मेंट लीडर्शिप को एक कॉमन प्लेटफॉर्म बनाने का ये मंच उन प्लब्धियों को आदनिय प्रधान मंत्री जी के विजन के अन्रूप उत्तर प्रदेश की अर्थ विवस्ता को वन टिलियन डॉलर की कॉनोमी बनाने की दिस्था में प्रियास का एक अभिन हिस्सा है मुझे बताते हैं प्रसंता है कि इस ग्लोबल इन्वेश्टर समीट में नीदर लेंड, डेनमार्क, सिंगापूर, जापान, दक्षिन कोरिया, आस्टेलिया, इटली, संयुक तरब अमीराथ, युनाटेट किंग्डम और मौरिसस हमारे पार्टनर कंट्री के रूप में अपना योगदान दे रहे हैं ताद दुनिया के तमाम अन्य देशों के प्रतिनिधी इस आयोजन में सामिल होकर के इसे सफल बना करके वास्तों में एक निवेश के महा कुम्ब के रूप में इसे एक निया स्वरूप प्रदान किये हैं आदने प्रधान मंत्री जी ग्लोबल इंवेश्टर समिट के लिए आपके मार्ग दर्शन के उपरांथ उत्तर प्रदेश के हमारे मंत्री मंदल के सम्मूह ने दुनिया के सोला देशों की 21 सहरों में रोड़ सो के आयोजन किये थे उन सभी देशों में भारती मिसन से जुड़ेवे हमारे माने राज़दूतों ने उन्हें भरपूर सयोग दे करके आपके विजन के इन रूप उत्तर प्रदेश में ट्रेड टूरिजम एंड टेक्नलोजी के उस अविहान को आगे बढ़ाने के लिए अपना बहुत महत्तुपूर योगदान दिया इसके साथ ही देश के दस बड़े महानगरों में भी इन रोड सोच के आईजन के गए और आज जब यहाँ पर आपका मार्ग दरसनम सब को प्राप्त होने वाला है तोना केवल प्रदेश की राजधानी लखनों में दस हजार से धिक यहाँ पर आएवे उद्योक देश के दुनिया के प्रमुक उद्योक पतियों निवेशकों ता बिजनेस डेलिक गेसंस की उपस्तिति में बलकि उत्तर प्रदेश के सभी 75 जनपदों में भी ये कारिकरम एक साथ संचालित हो रहा है सभी 75 जनपदों में एक कारिकरम एक साथ हम लोग आगे बढ़ाने का कारे कर रहे हैं इन पूरे कारिकरमों को आगे बढ़ाने के लिए हमें UK, U.S. इंडिया स्कारटेजिक पार्थनिक परटनरशिप फोरम, UK- इंडिया बिस्नेस कांसील, EU इन्वेस्मेंट इंड्य चेमबर, आश्टेलेन इंडिया बिस्नेस कांसील, फैटेशन अपिन चेमबर अब कोमर्स अइं निदी ठिक्की, C.I.I., शदन इंडिया चेमर मुझे इंडा ャ्मोपिंडो गौूंवस्टि, जेट्रो कोट्रा, अबूधापी चैमबरस आप कॉमर्स, इंडो कनेडा चैमबर आप कॉमर्स, कनाडा इंडिया फैडरेशो नीडियं इंड sack, इंडियां इंडर्स्टीज अैसोसेशन, पीस्टी चैमबर आप कॉमर्स, उत्तर प्रदेश सरकार के साथ सहयोगी बनकर कि इन कारिक्रमों को आगे बढ़ाने का कारिकिया है। प्रदेश के अंदर इस पूरे निवेश महाकुम्ब के आउसर पर जो परमुक बैस्विक और भारतिय कमपनियों से ग्रीन हाइड्रोजन, रुनियोबल इनर्जी, इलेक्टोनिक्स, डिफेंस, एन एरोस्पेस, यहाथ, फूट प्रोसेसिंग, डेरी, फार्मा, वेरहाउसिंग और लाजिस्टिक सहीत सभी 25 सेक्टर में, जिनकी सेक्टोरियल पॉल्सी जुत्तर प्रदेश सरकार ने पहले ही जारी की है, हमें निवेश के प्रस्ताव प्राप्त हुए हैं प्रदेश के अंदर, निवेशकों की सुविधा के लिए, प्रदेश सरकार ने फोर फिलर्स तै किये हैं इनमें ऑनलाइन सिंगल विंडो पोर्टल निवेश स्मित्र, तैंटीस विभागों की 406 सेवाएं ये उपलब्द करवा रहा है इन्वेश्टर लेसंचिप मैनिस्मेंट पोर्टल निवेश सार्थी, ये निवेशकों की जिग्यासाओं की समाधान, समस्या निवारण और निवेश प्रियोजनाओं के अनुसर्वन की सुविधा दे रहा है, तो नीतियों में प्रावधानिक, इन्सेंटिव को प्राप्त करने के लिए, ऑनलाइन इन्सेंटिव, मैनिस्मेंट सिस्टम को भी विक्सित करने के साथ ही, हर एक निवेशक के साथ, एक प्रदेश क के अंदर उद्यमी मित्र की तैनाती करने की विवस्ता भी इसके माध्यम से हम लोगों ने प्रदेश के अंदर प्रारंब की है, आपके मार्ग दरसन में उत्तर प्रदेश ने विगत 6 वर्स के अंदर, इस ओप बिंग बिसनेस में, एक अच्छी सफलता प्राप्त करते वे लीड्स रैंकिंग में एचीवर स्रेणी प्राप्त की है, प्रदेश ने पिसले 5 वर्स के अंदर अपने निर्यात को भी दुगना करने में सफलता प्राप्त की है, प्रदेश में आज आपके नेत्रत परमार्ग दरसन में, हमारे पास अच्छा इंफरस्ट्रक्चर है, प् और उत्तर प्रदेश की जो ने तमाम संभावनाये हैं, जिसमें उत्तर प्रदेश भारत की फूड बास्केट के रूप में जाना जाता है, खाद्यान, दूद, गन्ना, आलू वाइथनॉल उत्पादन में प्रदेश देश में नंबर वन है, वारानसी का सिर्ग कलस्टर, प्रदेश के अंदर हैं, और इन सभी अन्ने सेक्टर्स में, जहां पर प्रदेश के अंदर संभावनाये हैं, उन सब को गढ़ाने के लिए सेक्टोरियल पॉल्सीज, इस दिसा में बहत्तफूर भूमिका का निर्वहन कर रहे हैं, प्रदेश के अंदर मेडिकल डिवाइस फिल्म सिटी, टाय सिटी, अपेरल पार्क, हैंडी क्राप्ट पार्क, लॉजस्टिक हब, इंटीग्रेट इंडिस्टिरियल ताउन सिप, मेगा फूट पार्क, ट्रांस गंगा सिटी, गार्मेंट पार्क और कई प्लेटेट फैक्टरी कॉम्पलेक्स के विकास की कारवाई भी प्रदेश के अंदर युद्धस्तर पर चल लई है, और आज मुझे बताते वे प्रसंता है, कि पिसले छे वर्स में, आपके नित्रित और मार्क दरसन में, राज्य के ओध्योगिक प्रद्रिश्य में, जो सकारात्मक प्रिवर्तन आया है, आज वह जमीनी धरातल पर भ हमारे पास 18,643 कुल MOU हमारे साथ वर्तमान में हुए हैं, और जिनके माद्यम से प्रदेश को अब तक 32,92,000 करोड रुपे की निवेस के प्रस्ताओं हमें प्राप्त हो चुके हैं, जिनके माद्यम से प्रदेश के अंदर 92,50,000 से धिक, यहाँ पे नौकरी और रोजगार की संभावनाएं जिनके माद्यम से प्रदेश के अंदर होंगी, यह सभी जो सेक्टर वार प्रस्तावित निवेस है, इनमें रिनेल्वाज इनर्जी है, electronics manufacturing, industrial park, education, manufacturing, warehousing and logistic, real estate, IT enabled,ong miserable services, tourism, textile, power generation, housing, healthcare, food processing, dairy, food and civil supplies, वेस्ट इनरजी बायो फ्यूल इन सभी छेत्रों में हुआ है इसके साथ ही सबसे में तुकोर बात ये कि पिछले चेप वर्सों के अंदर जो परिवर्तन हुआ है इनमें जो निवेश के प्रस्ताव आये हैं जो उत्तर प्रदेश के पूर्वी छेत्र और बुंदेलकंड का अर्थिक दिस से पिछड़ा माना जाता था इस निवेश प्रस्ताव में अकेले पूर्वी तरप्रदेश के लिए नौ लाख पच्पन हजार करोड़ उपे के प्रस्ताव प्राप्त हुए हैं और बुंदेलकंड के लिए भी 4,28,000 करोड़ उपे के प्रस्ताव इस उसर प बिकास की जिन नई गुलंदीओं के और अग्रसर हो रहा है बिमारू राज्य के दंस से मुक्तौ हो करके देश के ग्रोफ इंजिन के रूप में स्तापित करने के आपके विजनेरिन इतुलतों में जो एक उतरप्रदेश, सरोकार उतरप्रदेश वाशियों को आपने दैक् बढ़ रहा है मैं इस उसर पर अपने सभी इंवेस्मेंट पार्टनर्स को प्रदेश के अंदर एक बहत्तर प्रसासन और स्वर्वत्तम इस ओप डूइंग बिसनेस की सुभधा प्रदान करने का स्वासन देते वे आप सभी के आगमन के लिए प्रदेश की जंपा की और से अबहार रेक्त करते वे आप सब के प्रसाथ को इस बात के लिए आज स्वस्त करता हूं कि राज्य सरकार आपके हितों के लिए और अपने पॉल्सी के अंतरगत आपको हर संबह स्वयोग देने के लिए पूरी तत्परता के साथ कारे करेंगी जैहिंग